आज क्या चलेगा क्लास 11 में एक्सरसाइज 3.3 चले इससे पहले हैं आपको कुछ प्रैक्टिस को या फिर कहा जाए तो आदत डालने पड़ेगी क्या करने पड़ेगी आदत डालने पड़ेगी जैसे अब आप कभी भी और को इस डिगरी में नहीं लिखेंगे आप जब भी लिखेंगे एंगल को रेडियन में लिखेंगे यानि कल तक जो भी फर्मला आपने देखा था उन सभी को आप रेडियन के एकार्डिंग समझेंगे पहला बात जीरो को जीरो ही लिखेंगे रेडियन में तीस को पाई वाई सिक्स कहेंगे इतनी समझदारी है साथ को पाई वाई थ्री कहेंगे पाई तालिस को अब चुकि मुझे तो प्रैक्टिस है अब आपको भी प्रैक्टिस होनी चाहिए पाई वाई फूर लिखेंगे क्या लिखेंगे नब्बे को पाई वाई टू लिखेंगे एक सो असी को पाई लिखेंगे दो सो सत्तर को थ्री पाई वाई टू लिखेंगे क्या लिखेंगे अत तीन सो साथ को टू पाई लिखेंगे बोलो हो जाएगा प्रैक्टिस में आ जाएगा इसलिए जो आप लिखते हो कि साइन नाइन्टी माइनस ठीटा बराबर क्या कोश ठीटा ये फार्मलो पता है आपको पता है अब ये नहीं लिखोगे अब आप फार्मलो याद करोगे साइन पाई बाई टू माइनस ठीटा इसकोल टू कॉस ठीटा बोलो समझ में नहीं आया बोलिये समझ में नहीं आया कोई दिक्कर साइन पाई बाई टू माइनस ठीटा यानि कॉस ठीटा इसी तरीके से कॉस तीन सो साठ माइनस ठीटा को क्या लिखते हो फहले फार्मुला कास 360 माइनस ठीटा क्या होता है कास ठीटा होता है ना है ना 44 ठांस अब 360 से रिलेटेड है तो नो चेंजी अब इसको लिखोगे क्या कास 2 पाई माइनस ठीटा यानी बोलो समझ में नहीं है पोली clear solve दिख रहा है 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 अले जैस ले लिजे क्या करेंगे अब चुकी प्रैक्टिस हो चुकी है आपको आपको यह बात पता है कि पाई बाई शिक्स कौन सा कोड़ है प्रैक्टिस यह बताओ इसका वर्ग जो होता है वह इसके स्कौर में नहीं लिखते हैं साइन स्कौर पाई बाई बाई शिक्स लेगो बोलो समझ में आता है कि नहीं आता है पूट थ्री भाई टू क्या बुट नहीं हां हां सारी क्या होता है वन वाइ मुझे साइन समझ प्रमाइन सें का मतलग होता है वं पाई बाई फूर का मतलग होता है वर 15 संस सब काल्सियम यहां क्या आएगा बोलो समझ में इती सिद्धम LHS is got to बोलो इसी तरीके से दूसरा कर लोगे बोले सब्सक्राइब सेवन पाई भाई सिक्स क्या है इसकी वैलू तो आ जाएगी का से एक यह देखो सेवन पाई भाई पाई से जादा है कि पाई से कम है एक पाई से जादा है का से एक सो असी प्लश ठीटा लिख सकता हूं बोलो का से के एक सो असी प्लश ठीटा क्या होता है कि तीसरा चतुर्थांस बढ़ने का नहीं माइनस कॉसेख ठीटा की जगह का हो माइनस कवर कास इसको कास पाइवाइवाइव दो यह चार यहां रखेंगे कितना इंटू पाइवाइव थी की जगह क्या रखेंगे कास अठासाथ के बनलू एक बटा दो एक बटा दो का वर्ग लिग बटा चार इस टोटल की वाईवाइव कितने आएगी वन कितने आएगी वन यहां पर देखो क्या है प्लस है यह टू इंटू कास फाइवाइवाइव शिक्स की वालू एक बटा दो, जोड़ना बोलना, एक बटा दो का, वर, ज्यानि दो गुड़े एक बटा, चार, बोलो हाया ना, बोलो हाया ना, प्लस, ये कितना था, एक, दो एक का, एक बटा दो धन, तीन बटा, सब हल हमी को कराना, तीन बटा दो आया कि न आया, कर लोगे, पक्का, कि यह हो जाएगा देखो जहां पर समस्या है वहां पर पाई की जगह एक स्वस्थी रख देना जैसे आपको नहीं पता कासिक 5 पाई भाई 6 को क्या लिखों मुझे तो यह पता है इच्छा से भाग नहीं दे पाएंगे वहां पाई से छोटा होगा पाई से तो मैं तो लिख दूँगा मुझे तो पता है कि कासिक पाई माइनस पाई भाई 6 यानि कि कासिक पाई भाई 6 क्योंकि 180 माइनस ठीटा दूती हो दूती में कासिक क्या होता है नहीं समझ में आ रहा है पाई की जगह 180 रखिए पचास्तियां अब डेड़ सो कासिक डेड़ सौंस का मान अब तो निकाल लोगे है ना यह भी हो जाएगा दस लाना है उत्तर जो नहीं आएगा पूछ लोगे यह भी आजाएगा साइन पचातर नहीं आएगा आएगा मैं बताता हूँ कुछ नए फारूमले फारूमला जानी है फारूमला जानी है पहले साइन तूए बराबर कोई दिकत कास तूए बराबर कास स्क्वेरे माइनस याद है या फिल तू कास स्क्वेरे माइनस वन या फिल 1-2 sin square अंसल याद कर लोगे कि याद है कुछ-कुछ याद है बाकी याद कर लोगे 10 2a का फार्मला बताईए 2 10 अपान 1- विदिकत sin a plus b का फार्मला sin a cos b plus cos a बुलो हाया ना अगर यही minus होगा तो sin into cos b minus होजाएगा cos into कोई दिकत यही cos a plus b का क्या होजाएगा देखो cos a plus b में बीच में minus लगता है यह याद रुखना cos a very good cos a into cos b minus sin into sin b cos a cos a minus b cos a cos a plus sin a sin b सब tan a plus b वाला भी बता दीचे tan a to tan tan a plus tan b tan a plus tan b upon 1 minus tan into tan a into tan upon 1 minus tan a into इसी तरीके से tan a minus बी tan a minus tan a minus upon clear याद रहे गए या फर्मॉला अब आते हैं चलिए इसी फार्मॉले की सहाइता से हम सभी के पंद्रा इसका मान निकालेंगे यानि sin 15 15 15 10 15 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 करक静け अगर कास पंदरा आ तो उसको ब्लाज विल्टा करके तो जया देन उक्त एल्डाइक है तो विल्टा शुक्त करके काट पंदरा निकाल लोगे पका तो मैं निकालना सिखाओ तो मैं चैनम कि पंदरा को क्या आप 60-45 लिख सकते हो बोलो या 45-30 रख सकते हो बोलो लिख सकते हो कौन सा पसंद है आपको इन में से 60-45 नहीं आएगा क्या कुछ नहीं वही आएगा जो इसका आएगा वही नहीं आएगा इसका आएगा तो इसका कोई वह बात नहीं मैं सिखा रहा हूं आपको दोसी साब से समझिए कि कुछ भी रख सकते हो आपने 45 माइनस 30 का इसलिए मैं 60 माइनस 45 ले रहा हूं रो शाइट मैंस 50 साइन ए मैंन 7 वी बोलो हाँ है शाइन आए माइनस बी क्यों बॉम्गौ के याद रहा है नोट्स पीडियाप मिल जाएगा ग्रूप में शाइन साइन डियालो इन्टू कॉस 45 के वालो माइनस कॉस 60 के वालो 1 बाइ 2 इन्टू साइन 45 के वालो क्या सब कैलसियम 2 रूट 2 है बोल ये तो ये एंसर हो जाएगा रूट 3 माइनस एंसर बोलो नहीं आता बोलो अरे यार आयक नहीं आया 15 के गुड़क में सब का अब ये जो को साइन आ गया क्या कास 15 निकाल लोगे कैसे उससे भी निकाल सकते हो क्या कास 45 माइनस 30 करके नहीं निकाल लोगे उससे भी आएगा साइन स्क्वेर 15 प्लस स्क्सकूर ka皆さん बराबर एक से भी आएगा आपकी मर्जी जाये इससे निकाला कि प्रैक्टिस करने के साहिन स्क्राइर 15 Official बराबर एक से तो आजाएगाट-पर स्थम के wizard नहीं संजके क्योंकि साइन स्क्वर 15 मिनल है 20 परंबर एक जानने के लिए साइन स्क्वेर 15 की बाईलो पता परीच आई यह तो वही बात हुए कि पहले साइन 15 तो ले आईये तो इससे अच्छा इक कई बार में करने कास 15 की वेलो नहीं समझें सम्झाइगी नहीं सम्झें पंद्रा की गुड़क में सब का टैन पंद्रा आ जाएगा कैसे 1060 माइनस पैंतलिया 1045 माइनस पक्का 100 वर्जन पंद्रा की गुड़क में हले कोड का मान निका लिए 15, 30, 45, 60, 75, 90 अब बताईए इन में से 30, 45, 60 और 90 का मान पता होता है 15 का भी PDEOS में निकाल लिए तो बताओ 75 कैसे आएगा जैसे फार एक्जामपल ये भी आपका होमवर्क है तो हम लिख देंगे मुझे माल लिजे कास पर चतर चाहिए तो मैं क्या लिखूंगा हो जाएगा कास 45 इन्टू कास 30 माइनस साइन 45 इन्टू साइन 30 कास 45 के वैलू गोन अपान रूट टू इन्टू कास 30 के वैलू रूट थ्री बाए माइन साइन 45 के वैलू कितना है यह यह दोनों तो सेम वैलू आगे बोलो आरे कास 45 को क्या आप कास 90 माइनस 15 नहीं लिख सकते हैं कौन सा को प्चतुर्थांस प्रथांस प्रथांस क्या कास 90 माइनस ठीटा को साइन ठीटा नहीं लिखोगे साइन 15 की तो वही वैलू ही होगी ना इस मैं अथर से भी आप निकाल सकते थे नहीं समझें अब बताओ साइन 15 तर आजाएगा कि नहीं बोलो आएगा कि नहीं आएगा पक्का बताएं टैन 15 तर आजाएगा पक्का चलिए इस शित करना कितना आओ करें माल लेते हैं ये क्या है इसको हटा दीजे अभी साइड में यह आ जाएगा क्या कास 45 मानेस एक्स को कास 45 सॉरी कास एक्स और प्लस साइन 45 और साइन एक्स लिख सकते हो ब्रेकेट बंद कर दे बोलो अरे सर ये क्या लिख रहे हैं आप ऐसे भी करो के तो भी आ जाएगा लेकिन असान बनाईए न सर ये कास ए है माल लो ए क्या है क्या है और बी क्या है पाई बैफ फूर माइनस तो ये हो जाएगा कास ए कास भी माइनस साइन ए तो फार्मुलो चाब बन जाएगा हाँ बीज में माइनस है ना तो कास ए प्लस ए क्या है प्लस बोलो सर कास पाई बाई फूर और प्लस पाई बाई फूर क्या पाई बाई टू हो जाएगा प्लस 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 क्या नब्बे हो जाएगा और नब्बे को पाई बाई टू लिखते है बोलो और माइनस एक्स माइनस क्या इसको हम कास नब्बे सॉरी नभी अब नहीं लिखना है पाई बाई टू माईनस एक्स फ्लस य लिख सकते हैं क्या लिखा हूँ मैं ज्यादे दिखाई दे रहा है क्या कौन बलो 9 9 नहीं 2 आएगा कास नभी माईनस ठीटा क्या होगा सॉइन धीटा बोलो आया की नहीं आया आया कि नहीं आया कोई दिक्कात किने सवाल है टोटल बुलो आ जाएगा आ जाएगा के रहें चोगदा तक सरा जाएगा देखो यह आला बता दू क्या LHS 10 5 by 4 प्लस X अपान 10 5 by 4 मैंनस X 10 A प्लस B 10 5 by 4 प्लस 10 X अपान 1 मैंनस 10 5 by 4 इंटो 10 X अपटा 10 A मैंनस B क्या हो जाएगा बुलो यहाँ मैंनस यहाँ प्लस बुलो हाँ यहाँ ना कोई दिक्त यह हो जाएगा 1 प्लस 10 X बुलो बुलो 10 5 by 4 कमान 10 5 by 4 कमान 1 प्लस 10 X लिख दिया कोई गलत लिखा गया और 1 मैंनस 1 इंटो 10 X अब बटा 1 मैंनस और बटा 1 इंटो 10 X 10 X ही होगा ना इसको उपर भेजे इसको नीचे तो 1 प्लस 10 X का और बटा 1 मैंनस यह है यह सिद्ध करना था बोलो बोलो यह सिद्ध करना था वह चल इसी तरीके से दस्वा का भी उत्तर यहां से यहां दिया है देखो आठवा आप लोग पाउस करकर के देख लेंगे घर पे जाके वह दिकत किसी ने पूचा सर दस्वा बता दीजे पूचा ने किसी ने बोलो इसको माल लीजे A इसको माल लीजे B साइन A साइन B प्लस A इतना और यह हो जाएगा ए तो चाहिए इसको पहले लिखे है तो यह क्या हो जाएगा और यह यह नहीं है पाई है यह क्या है क्या है कि यहन है यहन है सॉरी जैसा कहना थी यह तो पहले इसको लिखते हैं फिर इसको लिखते हैं दोनों के बीद में प्लस है तो कास यहन प्लस वन यक्स माइनस एन प्लस टू यक्स वोलो हाई एन, बोलो, 2 से अंदर बुड़ा कर यन x प्लस yux माईनस yux माईनस 2x, बोलो हाई एन, बोलो yux yux तो कास yux में से 2x गए, कास माईनस thटीटा क्या होता है? कोई दीकर? को से प्लस भी को से माइनस भी फार्मुला लगा दीज़े साथ साइन स्क्वेर शीक्स एक्स माइनस साइन स्क्वेर 4 एक्स क्या इसको साइन स्क्वेर साइन स्क्वेर शीक्स माइनस भी इसक्वेर का फार्मुला लगा सकते हैं क्या मैं इसको लिख सकता हूँ साइन सिक्स एक्स प्लस 4 एक्स इंटू साइन सिक्स एक्स माइनस 4 एक्स लिख सकता हूँ क्या बोलो बोलो ये क्या हो जाएगा इन्तु, ये क्या हो जाएगा? क्या ये हुआ है जो सुन दिखरना है? और ये कौन सी बड़ी बात है? नहीं समझें? ये बता ये साइन्टू एक्स, टैन्ट कैसे होगा? साइन्टू एक्स, साइन्ट एक्स यह बताओ यह तो 2X 2X ही है क्या है यह तो यह वाला है यह इसी है नहीं फिर से बोले है यह जो सुन दिया वही है सवाल यह तो यह स्क्वार माइनस बोलो जाने दो यह बताईए कर लोगे क्या हम करें सोच लीजिए सोच लीजिए क्योंकि और खार मुला बताना चाहता हूँ मैं बोले बताओं की न बताओं अधाद्ए बतादी ताम बतादी ताम साइने प्लस साइन भी क्या होगा कि मैं जी सी साफ सो बताना चाहता हूं परले हम यहां देखते हैं यह मालो समिका रेख है और यह समिका दोनों को जोड दीजे दोनों को क्या होगा और यह दोनो तो फार्मला टू साइने कास भी काएगा साइने प्लस भी प्लस साइने माइनस भी चली यहां तक करिए क्योंकि इससे आदा कॉंसेप्ट में बहुत बड़ा सवाल बन जाएगा उसको नेक्स्ट डे डेरिवेशन के साथ बताएंगे फार्मला ऐसा नहीं है कि मैं फार्मला नहीं बता पाऊंगा आप बास समझ रहें अगर मैं इसका फार्मला बताना भी चाहूँ तो बता जाऊंगा च्या होगा तो साइने फ्लस भी बाइं टू इंटू कॉस ए माइनस भी बाइं एक नहीं तरीके से बताएंगे ठीक है तो आज के लिए बस इतना ही अगरी कर टेक कर आवल दुश्या तक सवाल लगा लिजी